हेलो दोस्तों, अभी हम इस वक्त BPSC online BPSC dot Bihar government dot in website पर है, जहां पर आपको जो शिक्षक बहाली के लिए डेमो डेमो ऑनलाइन का प्रैक्टिस जो चल रहा है बेटा वर्जन में, उसको आपको समझाने वाले हैं, दिखाने वाले हैं। देखिए दोस्तों, सबसे पहली बात है, यह लिखा गया है रजिस्ट्रेशन फॉर्म, ठीक है दोस्तों। कैंडिडेट फर्स्ट नेम यानी मिस्टर, मिसेज, मिस जो भी है, अगर आप मेल है तो मिस्टर लिख सकते हैं, अगर शादीशुदा है या कुमारी है उसके अनुसार आप इसमें चूज करेंगे मिस्टर, मिसेज या मिस। या किसी का तीन नाम होगा, अगर मान लीजिए कि राम कुमार शाह, तो वह फर्स्ट नेम में राम लिखेंगे, सेकेंड नेम में, मिडिल नेम में कुमार लिखेंगे और लास्ट नेम में क्या लिखेंगे, शाह लिखेंगे। फादर्स नेम, इसमें पिता का नाम लिखना है, enter father's name. Husband name उनको लिखना है जिन विवाहित महिला यानी जिनकी शादी हो गई है, वे हस्बैंड नेम लिखेंगे। मदर नेम यानी माँ का नाम लिखना है। अब आगे कहता है सिलेक्ट आईडी टाइप, यानी कि आप आधार कार्ड, पैन कार्ड या ड्राइविंग लाइसेंस, इस तीनों में कोई भी ले सकते हैं, ठीक है। लेकिन बेटर रहेगा कि आप आधार नंबर ही चुनें। Aadhaar number please enter twelve digit Aadhaar card number, यानी कि आधार नंबर का आपका चुनाव करना है, ठीक है। आइडेंटिटी नंबर जो बारह अंकों का जो भी होगा वह अपना बारह अंकों का आप आधार नंबर यहाँ ऐड करेंगे। आगे हम लोग बढ़ते हैं, इसमें कहा जा रहा है अपलोड आधार पीडीएफ। पीडीएफ में आधार कार्ड को दोनों साइड जो आता है उसको पीडीएफ बना करके और यहाँ अपलोड भी करना है। Are you a citizen of India, कहने का अर्थ है कि क्या आप भारत के नागरिक हैं, तो यस, हम भारत के नागरिक हैं। Are you a permanent resident origin of state of Bihar, क्या आप बिहार के अस्थायी निवासी हैं, तो यस, क्योंकि यह जो फॉर्म है उसमें ही क्लियर कर दिया गया है कि आपको भारत का नागरिक और बिहार का अस्थायी निवासी होना ज़रूरी है, तभी आप इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं, इसलिए यस ही लिखा है। Do you belong to any reserve category, अगर आप आरक्षण में आते हैं, आरक्षित सीट पर दावा करते हैं, तो आपको क्या करना होगा, यस डालना होगा। If yes then select the category code, यानी आप कौन से कैटेगरी में आते हैं, डब्ल्यू एस आते हैं तो डब्ल्यू एस भरिएगा, एस सी में आते हैं तो एस सी भरिएगा, अगर एस टी में आते हैं तो एस टी भरिएगा, जिसमें आते हैं उसको क्या करना है, आपको सिलेक्ट करना है, ठीक है दोस्तों।
सबका फुल फॉर्म भी दिया गया है। आवेदक अपनी जाति एवं आरक्षित कोटि के पूर्णतः आश्वस्त होले, किसी प्रकार की त्रुटि होने पर आरक्षण का दबाव मान्य नहीं होगा। यानी कि अगर आप एक बार इस पर अपलोड कर लेते हैं जाति कि हम इस जाति से आते हैं और इस जाति के आधार पर हम आरक्षण पाना चाहते हैं, ठीक है दोस्तों, तो आपको क्या करना होगा, अगर किसी प्रकार की त्रुटि पाई जाती है तो बीपीएससी द्वारा एप्लीकेशन को रिजेक्ट कर दिया जाएगा। इसलिए निश्चिंत होकर ही फॉर्म अप्लाई करें। आगे हम लोग आते हैं तो कह रहा है मैरिटल स्टेटस, यानी आप शादीशुदा है या नहीं, मैरिड है, अनमैरिड है, अदर है, तो मैरिड है। जेंडर, आप मेल है कि फीमेल है, अगर मेल हुई है तो मेल, पुरुषों के लिए मेल और स्त्री के लिए फीमेल होता है। Are you a grandson granddaughter of freedom fighter as per advertisement, यानी कि आप स्वतंत्रता सेनानी के पोता नाती है तो यस डालिए, नहीं है तो नो डालिए। Are you a person with benchmark disability P W B D, यानी कि जो दिव्यांगता है उसमें आप यस हैं कि नो हैं। आपका चालीस परसेंट से अधिक दिव्यांगता अगर है तो किस श्रेणी में है उसका डालना है। आगे कहता है अस्थायी दिव्यांगता की स्थिति में आवेदक अस्वस्थ हो लेकिन उनका प्रमाण पत्र कालबाधित न हो, यानी कि अगर आप चालीस परसेंट से नीचे हैं तो आप मतलब दिव्यांगता की श्रेणी में नहीं आते हैं। आगे कहा कि are you एक सर्विसमैन, यानी कि आप कहीं रिटायर है आर्मी से, नेवी से, एयरफोर्स से या अन्य से, तो आप यस डालिए, नहीं है तो नो डालिए। पंचायती राज संस्था एवं नगर निकाय संस्था अंतर्गत नियुक्त एवं कार्यरत शिक्षक जो भी है तो यस डालिए, अगर नहीं है तो नो डालिए। ठीक है दोस्तों, इसमें चुनने के लिए भी खंड दिया जाएगा कि आप जो नियुक्त हैं, आपका अथी का नाम क्या है, आप किस स्कूल में काम करते हैं, किस ज़िला में काम करते हैं। ठीक है दोस्तों, इसमें आपको डालना है कि आप नियुक्त है। उसके बाद है इंटर पंचायती राज संस्था एवं नगर निकाय संस्था संस्था अंतर्गत नियुक्त एवं कार्यरत शिक्षक डिटेल, यानी कि आपको जो ज्वाइनिंग लेटर मिला है उसका जो सर्टिफिकेट नंबर होगा वह यहाँ लिखाएगा, जबकि वह किस डेट को ज्वाइनिंग लेटर आपको मिला, इशू डेट वह यहाँ लिखाएगा। यानी कि ज्वाइनिंग लेटर इसमें लिखना है कि उसका तारीख क्या था और उसको फिर से पीडीएफ में क्या करना है, अपलोड भी करना है। आप इनमें से किसकी पात्रता या दक्षता धारण करते हैं, पात्रता परीक्षा या दक्षता परीक्षा। जो भी शिक्षक 2012 से पूर्व के हैं, यानी 10 तक जो बहाल हुए, वे सेकेंड वाले चूज करेंगे दक्षता परीक्षा वर्ष 2012 से पूर्व को नियुक्ति, जबकि 2012 के बाद वाले पात्रता परीक्षा।
अपनी प्रशैक्षणिक योग्यता के अनुसार इनमें कोई चुने। बीएड है आप, ठीक है, क्या आप कंप्यूटर विज्ञान के अभ्यर्थी हैं, क्या आप संगीत विषय के अभ्यर्थी हैं। उसके बाद डेट ऑफ बर्थ डालना है। क्या डालना है? डेट ऑफ बर्थ डालना है कि आपका जो है वह जन्म की तारीख क्या है। और यह जो डेट ऑफ बर्थ डालना है यह आपके मैट्रिक के जो प्रमाण पत्र होंगे या एडमिट कार्ड होंगे उनके अनुसार डालना है। एड्रेस कॉरेस्पॉन्डेंस है, यानी आप एड्रेस डालिए। एड्रेस लाइन वन में क्या लिखना चाहते हैं, जैसे ग्राम पोस्ट थाना होता है उस तरह डालेंगे। और उसका स्टेट बिहार डिस्ट्रिक्ट जो भी होगा चुन लीजिए, पिन कोड जो भी होगा लिख दीजिए। अगर आपका ऊपर दिया गया एड्रेस और नीचे दिया गया एड्रेस अगर समान है तो दोनों एक जैसा ही लिखाएगा। आगे है do you have required essential qualification criteria for the post as mention in the advertisement, for detail please read the advertisement carefully, please select. यानी कि आपने जो क्वालिफिकेशन क्राइटेरिया है उसको एडवर्टाइजमेंट के माध्यम से अच्छे से पढ़ लिया है। इसमें ईमेल आईडी डालना है, उसके बाद ईमेल आईडी का जो कोड आएगा वो यहाँ डालना है। उसके बाद मोबाइल नंबर डालना है, मोबाइल नंबर का जो कोड आएगा ओटीपी आएगा वो यहाँ डालना है। और लास्ट में कैप्चा का करना है जो दिया गया है उसको फिल करना है और उसके बाद सबमिट रजिस्ट्रेशन फॉर्म पर क्लिक कर देना है। ठीक है दोस्तों, और इस प्रकार हमारा रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया लगभग लगभग क्या हो जाएगी, ख़त्म हो जाएगी। ठीक है दोस्तों, अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक सब्सक्राइब जरूर करें। थैंक्स दोस्तों।